Hello friends, good evening. मैं रविंद्र और आप देख रहे हैं Rp Study Points. दोस्तों, आज की इस वीडियो में पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आया हूं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन है। दोस्तों, आज के प्रश्न जो है RRB NTPC के लिए स्पेशल है, जो कि प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछे गए हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Rp Study Point को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे जब भी मैं वीडियो डालूँ तो। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा प्रश्न नंबर पहला है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो हाइड्रोजन गैस है ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो ये है ओजोन, ये भी ग्रीन हाउस गैस है। ऑप्शन नंबर जो बी है नाइट्रस ऑक्साइड, ये भी ग्रीन हाउस गैस है। ऑप्शन नंबर सी है जलवाष्प, ये भी ग्रीन हाउस गैस है, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आईपीसीसी का पूर्ण रूप है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number B, inter government panel on climate change, जो कि आईपीसीसी का पूर्ण रूप है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन, जिसे हम बोलते हैं रियो अर्थ समिट, किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो रियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन है ये उन्नीस सौ बयानवे में आयोजित किया गया था। दोस्तों, इसको हम पृथ्वी शिखर सम्मेलन भी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा स्तनधारी जीव मानव जनित मौसमी परिवर्तन के कारण विलुप्त हो चुका है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो ब्रेम्बल केई मेलोसिस है, ये स्तनधारी जीव मानव जनित मौसमी परिवर्तन के कारण विलुप्त हो चुका है। इसके बाद है next question, red data book, जिसे हम लाल सूची भी कहते हैं, क्या है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संकटग्रस्त पशुओं, पेड़ों इत्यादि का विस्तृत दस्तावेज। दोस्तों, ये रेड डाटा बुक है, इसको कौन जारी करता है? तो आई you C N इसको जारी करता है रेड डाटा बुक को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो मैंग्रोव आम प्रदान करते हैं ये असत्य है। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करें, मैंग्रोव जैव विविधता को बनाए रखते हैं, ये बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर जो सी है, मैंग्रोव बाढ़ को रोकते हैं, ये भी सही है। और ऑप्शन नंबर जो डी है, शहरीकरण के कारण मैंग्रोव नष्ट हो रहे हैं, तो ये भी सही है, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में मैंग्रोव वनों का सबसे बड़ा क्षेत्र निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो सुंदरवन है, ये सुंदरवन पश्चिम बंगाल में है। यहाँ सबसे अधिक मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। आपको याद रखना कहाँ पे है, तो वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता जिसे हम बायोडायवर्सिटी भी कहते हैं, क्या उल्लेख करता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किसी क्षेत्र की संपूर्ण प्रजातियों को उल्लेख करता है जैव विविधता। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोलॉजिकल हॉट स्पॉट की मुख्य विशेषता निम्नलिखित है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कुछ प्रजातियों की फिलहाल विलुप्तता की स्थिति को हम बायोलॉजिकल हॉट स्पॉट कहते हैं, इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं की प्रजातियां ज्यादातर खालिस्तान के कारण लुप्त प्राय हो रही है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आवास विखंडन के कारण पशुओं की प्रजातियां ज्यादातर लुप्त प्राय हो रही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों और पर्यावरण के बीच की अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इनको कहा जाता है पारिस्थितिकी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर ध्रुव ज्योति घोष किस क्षेत्र संबंध है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा option number C, doctor Dhruv Jyoti Ghosh पारिस्थितिकी से संबंध है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खाद्य श्रृंखला में इनमें से किसकी आबादी सबसे ज्यादा अधिक होती है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो उत्पादक है, एक खाद्य श्रृंखला में इनकी आबादी सबसे अधिक होती है। दोस्तों जो उत्पादक है, उत्पादक के अंतर्गत आते हरे पौधे, और हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोटोन का अर्थ क्या होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इकोटोन वो है जहां दो बायोमास मिलते हैं जिसे हम इकोटोन कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक उपभोक्ता कौन है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो शाकाहारी है इन्हें हम प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। दोस्तों जो शाकाहारी है ये अपना भोजन उत्पादक से बनाते हैं, आपको याद रखना है, उत्पादक और उत्पादक के अंतर्गत आते हैं हरे पौधे।
इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपयुक्त खाद्य श्रृंखला इनमें कौन है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो उत्पादक शाकाहारी और मांसाहारी है ये उपयुक्त खाद्य श्रृंखला, इसलिए इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों जो उत्पादक है, है ना, उत्पादक को शाकाहारी खाते हैं और शाकाहारी को मांसाहारी खाते हैं, इसलिए खाद्य श्रृंखला सबसे उपयुक्त है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें निम्न में से कौन सा सर्वाहारी नहीं है? इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो सांप है ये सर्वाहारी नहीं है। दोस्तों सर्वाहारी के अंतर्गत वो आते हैं जो अपना भोजन शाकाहारी और मांसाहारी दोनों से प्राप्त करते हैं। दोस्तों जो सांप है ये अपना भोजन मांसाहारी से प्राप्त करता है, इसलिए सांप जो है सर्वाहारी नहीं है। सांप क्या है? तो सांप है मांसाहारी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिट्टी के प्रदूषक जो सूक्ष्म जीवों को और पौधों को मारकर खाद्य श्रृंखला और खाद्य वेब को प्रभावित करते हैं कहलाते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कीटनाशक है जो कि खाद्य श्रृंखला और खाद्य वेब को प्रभावित करते हैं, किस कीटनाशक जिसे हम पेस्टिसाइड भी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकृति के क्लीनर्स इनमें से कौन है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कंज्यूमर्स है इन्हें हम प्रकृति के क्लीनर्स कहते हैं। कंज्यूमर्स जिसे हम बोलते हैं अपघटक, अपघटक, ये जितनी भी जो खराब चीजें सड़ी गली चीजें हैं इनको मिट्टी में मिलाने का कार्य करते हैं अपघटक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन से पारिस्थितिक तंत्र का जैविक संगठक नहीं है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो जलवायु है पारिस्थितिक तंत्र का जैविक संगठक नहीं है। जो ऑप्शन नंबर ये है जो उपभोक्ता है जैविक संगठक है। ऑप्शन नंबर बी जो प्रोड्यूसर है जिसे हम बोलते हैं उत्पादक, ये भी जैविक संगठक है। ऑप्शन नंबर जो सी अपघटक, ये भी जैविक संगठक है। दोस्तों उपभोक्ता की हम बात करें, इसके अंदर तीन प्रकार के उपभोक्ता आते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, ये हमारा पहला पार्ट है। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। इस तरह के क्वेश्चन के लिए आप हमारे चैनल Rp Study Point को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। Thanks for watching this video.